देश में CAA के खिलाफ चम कर विरोध हो रहा है देश के विभिन इलाकों में दिल्ली के शेहिन बाग की तर्स पर विरोध प्रदर्शन चल रहे है CAA के खिलाफ केरल और पंजाब सरकार के बाद राजस्थान ने विधान सभा में प्रस्ताव पास कर दिया है प्रस्ताव के बाद बीजेपी ने विधान सभा में चम कर नारिबाजी की थी अब एक बार फिर राजस्थार में CA को लेकर सियासत की सरकर्मी तेज हो गई है लेकिन इस बार गहलोज सरकार और विपक्षी पार्टियों के बीच नहीं बलकि कॉंग्रेस पार्टि के वरिष्णेता और विधान सभात्यक्ष नहीं गहलोज सरकार पर सवाल खड़े करती है दरसल सुबे के मुख्याशो गहलोज ने कहा कि उनके सरकार केंद्र के इस कानून का पुर्जोर विरोध करती है जानकरी के लिए बता दें कि CA और NRC की खिलाब गहलोज सरकार ने विभिन समुदायों के साथ शांती मार्ज निकाल कर एलान किया है कि राज्य में CAA और NRC को लागू नहीं किया जाएगा वहीं राजस्थान कॉंग्रेस पार्टी के वरिशनेता और विधान समाय स्पिकर डॉक्टर सीपी जोशी ने CAA को लेकर कहा कि राज्य सरकार को प्रदेश में CAA लागू करना पड़ेगा सेंटरल गवर्नमेंट ने अगर कोई कानून बना दिया तो कोई भी राज्य उसके विरोध में कोई कानून नहीं बना सकता विधान सबाद्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने कहा है कि केंडर के बनाई नागरिकता संशोधन कानून को राज्य सरकार को लागू करना पड़ेगा इस पर कानून बनाने का दिकार सिर्फ और सिर्फ संसत को है लिहाजा विधान सभा द्यक्ष डॉक्टर जोशी का बयान समिधान के अनुरूप है वहीं मुख्य मंत्रिय शोगहलोत एलान करते आ रहे हैं कि राजस्थान में C.E.A. और N.R.C. लागू नहीं करेंगे ऐसे में सियासत की गलियारों में कई सवाल खड़े हो रहे हैं क्या C.E. जोशी अपने पार्टी अलाकमान और सुबे के मुख्या के खिलाब अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं क्या राजस्थान कॉंग्रेस पार्टी आन्त्रिक कले के दोर में हैं क्योंकि मुख्यमंत्री और उप्मुख्यमंत्री के बीच राजनीतिक मरमुटाओं से सभी वाकिफ हैं। इसके अलावा लोगों का कहना है कि क्या अब गहलोत के निशाने पर सीपी जोशी का नाम है। आपको बता दें कि देशबार में जिस तरह से विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं एक सवाल और खड़ा होता है कि क्या ऐसे में केंदर सरकार को जन भावनाओं को समस्ते हुए इस कारून को वापस लेना चाहिए और एनार सी लागू नहीं करने की घोशना करने चाहिए।